हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आदर्श और आप देख रहे हैं JK Study Online. गाइस, मैं लाया हूं आपके लिए एक important MCQ session on art and craft of Jammu and Kashmir. तो Art & Craft से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, जो एक अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हैं, वो इसमें मैंने इंक्लूड किए हैं। इवन इसमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे जो आपको नहीं आते होंगे, लेकिन आपको उनको करना है, क्योंकि अगर टफ क्वेश्चन पेपर आएगा तो इनमें से कुछ क्वेश्चंस जो होंगे वो आपको एग्जाम में मिलेंगे Art & Craft से लेके, ठीक है। तो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर चैनल पे आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि हमारी तरफ से इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आएगी तो आप उसको असेस कर पाओ सबसे पहले। तो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। हम आज का हमारा फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Basohli town is located in which district of Jammu and Kashmir. तो गाइस, पूछा हुआ है कि बसोली टाउन है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू एंड कश्मीर की। तो ऑप्शंस हैं कठुआ में है, ऑप्शन सेकंड है किश्तवाड़ में है, और ऑप्शन थर्ड है हमारा उधमपुर, और ऑप्शन फोर्थ है श्रीनगर में। मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही राइट रहेगा, यानी ये कहाँ पे है, तो ये कठुआ डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। सेकंड क्वेश्चन है the painting of Rasamjari was painted by. तो किसने पेंटेड की थी रासमजारी की पेंटिंग? ऑप्शंस हैं राजा कृपाल ने, ऑप्शन सेकंड है सुल्तान जैनुल जैनुल अब्दीन ने, ऑप्शन थर्ड है देवीदास ने, ऑप्शन फोर है नन ऑफ the above. तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन थर्ड, यानी देवीदास जी ने इसको पेंट किया था, किसको, रासमजारी की पेंटिंग को। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है Jasrota style of painting was, has a similar with which type of या विच स्टाइल ऑफ पेंटिंग। तो आपको बता दूं सिंपली आपसे पूछा है जो जसरोटा स्टाइल ऑफ पेंटिंग है जे एंड के में बहुत पॉपुलर है, तो ये जो पेंटिंग्स थी ये किससे मेल खाती थी, किससे मैच करती थी। तो ऑप्शंस हैं कांगड़ा स्कूल ऑफ पेंटिंग से, बसोली स्कूल ऑफ आर्ट से, या फिर मोकोट से, या फिर नन ऑफ the above. तो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट रहेगा ऑप्शन फर्स्ट, यानी कहाँ कि-, किससे मेल खाती हैं, तो ये मेल खाती थी कांगड़ा स्कूल ऑफ आर्ट से, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है Neem Kalam is a type of. जो नीम कलम है ये किसकी टाइप है? ऑप्शंस हैं एम्ब्रॉयडरी की, ऑप्शन सेकंड है वुड वर्क है ये, ऑप्शन थर्ड है पेपी मैचरी वर्क है, मैची वर्क है, या फिर ऑप्शन फोर है ये एक पर्शियन टेक्निक है। तो मैं आपको बता दूं नीम कलम जो है वो ऑप्शन फोर हमारा राइट रहेगा, ये एक पर्शियन टेक्निक है जो जे एंड के में इंट्रोड्यूस की गई थी, ठीक है।
इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हमसे पूछा है kale goat is the main source of, जो केल गोट है वो मेन सोर्स है किसका? ऑप्शंस हैं जमावर शॉल का, ऑप्शन सेकंड है रिंग शॉल का, ऑप्शन थर्ड है पश्मीना शॉल का और ऑप्शन डी है नन ऑफ the above. तो गाइज मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का हमारा ऑप्शन राइट रहेगा ऑप्शन थर्ड यानी पश्मीना शॉल। ठीक है, पश्मीना शॉल जो जे एंड के में बहुत पॉपुलर है उसी में ये है केल गोट जो है वो उसका सोर्स है, वहीं से वो लिया जाता है, तो उसी से फिर पश्मीना शॉल जो है वो उसकी मेकिंग स्टार्ट होती है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का थर्ड ऑप्शन राइट रहेगा। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है chain stitching work is done by, जो चेन स्टिचिंग वर्क होता है वो किसकी मदद से होता है? ऑप्शंस हैं आरी से, सेकंड है हुक से, ऑप्शन थर्ड है नीडल से और ऑप्शन फोर है बोथ वन एंड टू से। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट रहेगा ऑप्शन फोर। ठीक है, बोथ वन एंड टू, आरी से भी और साथ में हुक से भी, ये दोनों जो आर्यन हुक हैं इसी से वुड पर किया जाता है चेन स्टिचिंग। ठीक है, याद रखना चेन स्टिचिंग आरी और हुक की वजह से किया जाता है जब ये वुड को डिज़ाइन दिया जाता है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्स का फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। इसके बाद चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। Which of the following is an important type of embroidery work of Jammu and Kashmir. तो हमसे पूछा है famous embroidery works of Jammu and Kashmir, तो इसके ऑप्शंस राइट कौन से रहेंगे? तो ऑप्शंस हैं फुलकारी, ऑप्शन सेकंड है सोजनी, ऑप्शन थर्ड है काशिककारी और साथ में ऑप्शन फोर है ऑल ऑफ these. तो गाइस क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट भी ऑप्शन फोर ही रहेगा, यानी जे एंड के में जो एम्ब्रॉयडरी वर्क्स फेमस हैं वो फुलकारी भी है, सोजनी भी है और साथ में कशिकदारी भी है। याद रखना क्वेश्चन नंबर सेवन का फोर्थ ऑप्शन ही राइट रहेगा। ठीक है, इसके बाद चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर एट की ओर। एक क्वेश्चन नंबर एट है which type of embroidery work take years to complete even one shawl. इनमें से कौन सा ऐसा वर्क है, एम्ब्रॉयडरी वर्क है जिसको इवन साल लग जाते हैं एक शॉल को बनने में? ऑप्शंस आपके सामने हैं सोजनी, फुलकारी, कशदारी और साथ में जलकडोजी। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर एट का राइट रहेगा हमारा ऑप्शन ए। जो सोजनी है ना, सोजनी, इसको लगभग साल लग जाता है बनने में। ठीक है, सोजनी टाइप ऑफ एम्ब्रॉयडरी वर्क को याद रखना सोजनी।
इसके बाद चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है which of the following rulers introduce the carpet industry into the Kashmir valley. तो किसने इंट्रोड्यूस की थी कारपेट इंडस्ट्री को कश्मीर में? तो मैं आपको बता दूं ऑप्शंस हैं देवीदास ने, ऑप्शन सेकंड है जैनुल अब्दीन ने, ऑप्शन थर्ड है राजा कृपाल ने और ऑप्शन फोर है अकबर ने। तो गाइज क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट रहेगा हमारा सेकंड ऑप्शन, ठीक है, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट है। जैनुल अब्दीन ने ही कारपेट इंडस्ट्री को इंट्रोड्यूस किया था कश्मीर वैली में। इसके बाद चलते हैं हम सीधा क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है Khabdan pile carpet is very famous in which region of Jammu and Kashmir. तो खाबदन पाइल जो है ये कारपेट जो है ये कहाँ फेमस है? जम्मू में, लद्दाख में, कश्मीर में या फिर इनमें से कहीं भी नहीं। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर टेन का राइट रहेगा ऑप्शन सेकंड, ठीक है। ये कहाँ पॉपुलर है? तो खाबदन पाइल जो है ये लद्दाख में पॉपुलर है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, a type of rug which is made by recycling old woollen blankets is known as. तो ऑप्शंस हैं नमदा, ऑप्शन सेकंड है नॉटेड कारपेट, ऑप्शन थर्ड है सुगडाल, सुगडुल और जिसको सुग सुखदान भी बोलते हैं, और ऑप्शन फोर है गाबा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट भी ऑप्शन है फोर, फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट है, यानी गाबा। गाबा एक ऐसा रग है जो मेड बनाया जाता है रिसाइकलिंग ओल्ड वुलन ब्लैंकेट्स, जो पुराने ब्लैंकेट्स होते हैं उसको रिसाइकलिंग करके गाबा को बनाया जाता है, याद रखना। इसके बाद इम्पॉर्टेंट सेकंड क्वेश्चन है, ट्वेल्थ क्वेश्चन है हमारा, Sagdul is a type of, ठीक है, सगडुल जो है वो एक टाइप है किसकी? ये क्या वुड वर्क है, क्या ये एम्ब्रॉयडरी वर्क है, क्या ये ब्लैंकेट है, क्या ये इनमें से कोई भी ऑप्शन राइट नहीं है। तो मैं आपको बता दूं जो सगडुल है वो एक ब्लैंकेट है, हमने पढ़ा ये क्या ओल्ड ब्लैंकेट्स को ही से ही बनता है, ठीक है। तो ऑप्शन इसका नहीं, वो था ओल्ड ब्लैंकेट से कौन सा बनता था, वो बनता था गाबा, ठीक है। लेकिन इसका याद रखना जो सगडुल है ये एक ब्लैंकेट है, ठीक है, क्या है, ब्लैंकेट है। तो third option question number twelve का बिल्कुल राइट रहेगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है which place is famous for copper vessels in Jammu and Kashmir. इनमें से कौन सी प्लेस है जो बहुत ज़्यादा फेमस है अपनी कॉपर वेसल्स के लिए, ठीक है। ऑप्शंस है हमारे सामने फतेहगढ़, फतेह कदल, ऑप्शन सेकंड है सांबा में, ऑप्शन थर्ड है कठुआ में और ऑप्शन फोर है बारामूला में। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी फतेह कदल में, ठीक है। फतेह कदल में फेमस है कॉपर वेसल्स, ठीक है, याद रखना। ये क्वेश्चन जो है इवन आपको के एस लेवल जो है Kashmir, Jammu and Kashmir civil services, वहाँ पे भी आपको पूछे जा सकते हैं, याद रखना, क्योंकि ये हाई लेवल क्वेश्चंस हैं। ये आप Art & Craft एक स्पेशल बुक है, अगर उसको पढ़ोगे तो वहाँ से ही ये आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। इवन जो नॉर्मल बुक्स आती हैं जीके की, उसमें ये क्वेश्चंस आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, याद रखना। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 14 पूछा हुआ है कि सोंडस जो है वो एक टाइप है किसकी? Sondas is a type of, क्या वो वेडिंग ऑर्नामेंट, ऑर्नामेंट है, क्या वो एम्ब्रॉयडरी वर्क है, क्या वो, अ, वुड वर्क है, या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन राइट नहीं है। तो आपको बता दूँ जो सोंडस है वो एक वेडिंग ऑर्नामेंट है, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट रहेगा, Sondas is a type of wedding ornament. इसके बाद हम चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। Floating boat house and the shikaras of Kashmir are the examples of which work. ये कौन से वर्क के हैं? क्या ये वॉलनट वुड क्राफ्ट है, क्या ये बैम्बू वर्क है, क्या ये ख़त्म बांड है, या फिर ऑप्शन 4 है ये विलो वर्क है। तो मैं आपको बता दूँ ऑप्शन, अ, क्वेश्चन नंबर 15 का थर्ड ऑप्शन जो है ख़त्म बैंड, ये इसी वर्क से फ्लोटिंग, अ, बाथ हाउस और साथ में शिकारास को बिल्ड किया जाता है, बनाया जाता है, ठीक है। तो गाइज इसी के साथ आज के 15 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें क्योंकि बहुत मेहनत लगती है ऐसे क्वेश्चन बनाने में। और नेक्स्ट वीडियो जो आपको चाहिए आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you guys.